Welcome to next exam. आज है 29 दिसंबर 2022 और 29 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में हसमुख आदिया किस राज्य के मुख्यमंत्री के सलाहकार नियुक्त हुए हैं? तो हसमुख आदिया अभी गुजरात के चीफ मिनिस्टर के मुख्य सलाहकार नियुक्त हुए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं हसमुख आदिया, ये बैंक ऑफ बड़ौदा के अध्यक्ष रह चुके हैं और अब ये गुजरात के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र भाई पटेल के मुख्य सलाहकार नियुक्त हुए हैं। अब गुजरात, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अच्छा, अभी गुजरात विधानसभा ने अनधिकृत विकास विनियमितीकरण विधेयक पारित किया है। अडानी न्यू इंडस्ट्रीज ने मुंद्रा में भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया। गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है और जल जीवन मिशन के तहत शत प्रतिशत घरेलू नल कनेक्शन वाला राज्य गुजरात बना है। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक फ्लॉइंस के लिए फेमस है। सरदार सरोवर डैम है, नल सरोवर लेक है, थोल लेक है, कंकड़िया लेक है और खिजाड़िया लेक है। इतना आपको गुजरात के बारे में याद रखना है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे अटल सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो अभी प्रभु चंद्र मिश्रा को अटल सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं डॉक्टर प्रभु चंद्र मिश्रा। विज्ञान और अनुसंधान के क्षेत्र में इनके उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए इनको अटल सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आपको पता है पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती को गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है और कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में शहरी सेवाओं में सुधार के लिए भारत और एडीबी ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी तमिलनाडु की शहरी सेवाओं में सुधार के लिए भारत सरकार ने एडीबी के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? R N Ravi. अभी तमिलनाडु सरकार ने पढ़ने को बढ़ावा देने के लिए फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी योजना शुरू की है। तमिलनाडु में कार्तिकेय दीपम रथ उत्सव आयोजित किया गया। तमिलनाडु के वन विभाग ने भारत का पहला एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क पेश किया और तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया है। तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है। तमिलनाडु में आदिपुरम त्योहार मनाया जाता है। अच्छा, अभी खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर रहा था और पूरे देश में मछलियों का सबसे बड़ा उत्पादक है तमिलनाडु। तमिलनाडु ने तमिल थाई बजथु को अपना राजकीय गीत घोषित किया है। अब एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1966 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मनीला में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मत्सात्सुगु अस्कवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक के सीईओ कौन बने हैं? तो अभी Bhaskar Babu Suryoday small finance bank के सीईओ बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं भास्कर बाबू और यही सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक के नए सीईओ बने हैं। अच्छा, एयर इंडिया के कम लागत वाले एयरलाइन व्यवसाय का प्रमुख आलोक सिंह को नामित किया गया। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का अध्यक्ष दिनेश कुमार शुक्ला को नियुक्त किया गया। पीटी उषा को संसद के ऊपरी सदन में उपाध्यक्ष के पैनल में नामित किया गया। और कार्डियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष डॉक्टर पेसी रथ चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गृह मंत्रालय ने किस राज्य में दो स्थानों के नाम बदलने की मंजूरी दी? तो अभी गृह मंत्रालय ने उत्तर प्रदेश में दो स्थानों के नाम बदलने की मंजूरी दी है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक तो उत्तर प्रदेश में गोरखपुर जिले में नगर परिषद मुंडेरा बाजार का नाम बदल के अब चौरी चौरा किया जाएगा और देवरिया में तेलिया अफगान गांव का नाम बदल के तेलिया शुक्ला किया जाएगा। अब उत्तर प्रदेश, तो यह है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश की चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष।
अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने रामायण और महाभारत सर्किट बनाने का निर्णय लिया। 2023 खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी उत्तर प्रदेश करेगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने मथुरा वृंदावन को 2041 तक कार्बन न्यूट्रल टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाने की घोषणा की है। उत्तर प्रदेश के पहले डेटा सेंटर का उद्घाटन ग्रेटर नोएडा में किया गया और उत्तर प्रदेश में स्थित रानीपुर देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बना है। अच्छा, उत्तर प्रदेश की बात है तो उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर फरहान बहरन ने संन्यास की घोषणा की है? तो फरहान बहरदीन, इनका पूरा नाम है फरहान बहरदीन और कई जगह आपको फरहान बेहरी भी लिखा मिलेगा। तो इन्होंने अभी संन्यास की घोषणा की है। ये साउथ अफ्रीका के क्रिकेटर हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये है फरहान बेहरदीन। अब ये साउथ अफ्रीका के हैं तो ये है मैप में साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका की कैपिटल क्या है? तीन कैपिटल है, केप टाउन, प्रिटोरिया और Bloemfontein. Cape Town legislative capital है, प्रिटोरिया एग्जीक्यूटिव कैपिटल है और ब्लोएमफोंटेन जुडिशियल कैपिटल है। अच्छा, साउथ अफ्रीका की करेंसी क्या है? साउथ अफ्रीकन रैंड। और साउथ अफ्रीका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Cyril Ramaphosa. Next question है, हाल ही में किसे सेना का इंजीनियर इन चीफ नियुक्त किया गया? तो अभी अरविंद वालिया को सेना का नया इंजीनियर इन चीफ नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं लेफ्टिनेंट जनरल अरविंद वालिया और इन्हीं को अभी सेना का इंजीनियर इन चीफ नियुक्त किया गया है। अच्छा, अभी डब्ल्यू एच ओ ने सर जेरेमी फरार को मुख्य वैज्ञानिक नामित किया। जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश तासी रावस्तान को नियुक्त किया गया। टीटीएफआई की पहली महिला अध्यक्ष मेघना अहलावत चुनी गई और नाबार्ड के अध्यक्ष के रूप में साजी केबी को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडियन बैंक ने किस राज्य में अपना प्रमुख कार्यक्रम एमएसएमई प्रेरणा लॉन्च किया है? तो अभी इंडियन बैंक ने राजस्थान में अपना प्रमुख कार्यक्रम एमएसएमई प्रेरणा लॉन्च किया है। यहाँ दो जगह राजस्थान लिख गया है, तो ये आपको याद रखना है। अच्छा, अब ये राजस्थान में लॉन्च किया गया तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान की चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अच्छा, अभी भारतीय सेना के दक्षिणी पश्चिमी कमान द्वारा शत्रुनाश अभ्यास का आयोजन राजस्थान में किया गया। प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना में राजस्थान का झुंझुनू जिला टॉप पर रहा है। India stone mart international exhibition के ग्यारहवें संस्करण की मेजबानी जयपुर ने की है। राजस्थान सरकार ने पारंपरिक कला को पुनर्जीवित करने के लिए हस्तशिल्प नीति 2022 शुरू की है। अच्छा, राजस्थान में प्रधानमंत्री मोदी ने मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया है। राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घाना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार किस देश में भारतीय मिशन खोलेगी? तो अभी सरकार लिथुआनिया में भारतीय मिशन खोलेगी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, लिथुआनिया। ये है मैप में लिथुआनिया। लिथुआनिया की कैपिटल क्या है? विलनियस। इसकी करेंसी क्या है? यूरो। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? इंग्रिडा सिमोनीट। कौन है? इंग्रिडा सिमोनीट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जेलियानग्रोंग यूनाइटेड फ्रंट ने केंद्र और किस राज्य सरकार के साथ शांति समझौता किया है? तो ये एक विद्रोही गुट है जेलियानग्रोंग यूनाइटेड फ्रंट। इसने अभी केंद्र और मणिपुर सरकार के साथ शांति समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मणिपुर, तो ये है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह। और मणिपुर की गवर्नर कौन है? ला गणेशन। अभी पूर्वोत्तर ओलंपिक खेलों में मणिपुर लगातार दूसरी बार टॉप पर रहा। अमूर फाल्कन फेस्टिवल का सातवां संस्करण मणिपुर में मनाया गया। इम्फाल में आम लोगों की शिकायत के लिए सीएम the हैसी पोर्टल का शुभारंभ हुआ। खोंगजोम दिवस ये 23 अप्रैल को मणिपुर में मनाया गया। और पूर्वोत्तर का सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज जिसकी ऊंचाई 165 फीट है, ये मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में फहराया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने fox in the road my days at RBI and beyond नामक पुस्तक लिखी है? तो ये सी रंगराजन ने लिखी है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी पीबी अय्यर के द्वारा नई पुस्तक fit at any age launch की गई। The light we carry overcoming in uncertain times नामक पुस्तक मिशेल ओबामा द्वारा लिखी गई। मानसी गुलाटी ने अपनी पुस्तक मिरेकल्स ऑफ फेस योगा का विमोचन किया। Nal Nada until we meet again नामक पुस्तक गौतम बोरा ने लिखी है और विनिंग the inner battle नामक पुस्तक सेन वॉटसन ने लिखी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनएचएआई के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अभी संतोष कुमार यादव एनएचएआई के नए अध्यक्ष बने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है संतोष कुमार यादव और यही एनएचएआई यानी कि national highway authority of India के अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हरित मेथनॉल के उत्पादन के लिए एनटीपीसी ने किस देश की फर्म के साथ समझौता किया? तो हरित मेथनॉल के उत्पादन के लिए एनटीपीसी ने इटली की फर्म के साथ समझौता किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब इटली, तो ये है मैप में इटली। इटली की कैपिटल क्या है? रोम। इटली की करेंसी क्या है? यूरो। और इटली की अभी नई प्राइम मिनिस्टर कौन बनी है? जियोर्जिया मेलोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमृत भारत स्टेशन योजना से कितने छोटे रेलवे स्टेशनों का नवीनीकरण किया जाएगा? तो अमृत भारत स्टेशन योजना ये एक नई योजना शुरू की गई है और इससे अब 1000 से अधिक रेलवे स्टेशनों का नवीनीकरण किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने शेन वॉर्न के सम्मान में वार्षिक पुरस्कार का नाम बदला है? तो अभी ऑस्ट्रेलिया ने शेन वॉर्न के नाम से अपने वार्षिक पुरस्कार का नाम बदला। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ऑस्ट्रेलिया में जो पुरुष test player of the year award मिलता था, अब उसका नाम शेन वॉर्न के नाम पर रखा जाएगा। अब ऑस्ट्रेलिया, तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीज। अच्छा, अभी बीना नायर को ऑस्ट्रेलिया में प्रधानमंत्री पुरस्कार मिला। ऑस्ट्रेलिया की ग्रेट बैरियर रीफ को विश्व धरोहर के रूप में सूचीबद्ध किया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया की संसद ने भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पारित किया। और ऑस्ट्रेलिया के पूर्व बॉक्सिंग विश्व चैंपियन जॉनी फेमचॉन का निधन हुआ है। तो इतना आप ऑस्ट्रेलिया के बारे में याद रखिए। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में तेईसवां एकलव्य पुरस्कार किसे मिला है? तो ये स्वस्ति सिंह को मिला। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कहां आपातकाल की घोषणा की गई?
चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.